नहीं ठीक है बिल्कुल, आप थोड़ा सा इंजार कीजिए। कनाया जी। का और मैं देख रहा हूँ कि कुछ ऐसे दोस्त भी हैं, जगह की कमी के चलते कमरे में आ नहीं पाये हैं, लेकिन सुन रहे हैं बाहर खिर्कियों से। मैं आप सब का स्वागत करता हूँ। हमारे युवा साथी और गुजरात कॉंग्रेस के वर्किंग प्रेसिडेंट भाई हार्दिक पतेल जी। और हमारे आंदोलन में कदम से कदम मिलाकर हर घरी हमारा साथ देने वाले हमारे साथी बटगाम से निर्दलिया विधायक साथी जिगनेश मिवानी जी। मैं आप सब का आभार व्यक्त करता हूँ और मैं अपने पतरकार साथीों से कुछ चीजों को लेकर मुखातिब हो उससे पहले आज ये एक अतिहासिक दिन है। आज सहीदे आजम भगत सिंग की जेनती है, लोग शहीद होते हैं, भगत सिंग सहीदे आजम हैं, सहीदे आजम इसलिए हैं कि आज हम लोग जहां माल्यारपन करने के लिए गए थे, सहीद पार्क, वो सहीद पार्क एक अतिहासिक पार्क है, वो हिस्सा है फिरोसा कोटला जहां पर चंदरसेखर आजाद जी की अध्यक्षता में हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी की गुप्त मीटिंग हो रही थी। जिहासिक भूमी और हमारे युवाओं के आइकन सहीद आजम भगत सिंग को हम अपना नमन प्रस्तूत करते हैं। आज एक दुखट घटना भी हमारे जिले में हुई है। बजरपात के चलते दो बच्चियों का निधन हो गया है। मैं इस मंद से उनके प्रती सोक व्यक्त करता हूँ और उनके परिवार के प्रती अपनी समवेदना व्यक्त करता हूँ। दोस्तों मुझे लगता है कि बहुत कुछ कहने की जरूरत नहीं है। आज कल सूचना करांती के इस दौर में हमसे ज़्यादा मालूम हमारे पत्रकार साथियों को होता है। तो बहतर ये होगा कि आप सवाल पूछें मैं आपका जवाब दूँ। लेकिन आप सवाल कहां से पूछेंगे और आपके मन में कौन से सवाल चल रहे हैं। इसका थोरा सा अंदेशा है मुझे। थोरा अंदाजा भी है। सबसे पहले मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ। कि आपने पतरकारिता की उस मिसाल को जिन्दा रखा है। कि कमसे कम विपक्च से तो सवाल करते हैं ना। ताकि इस देश को याद रहे कि पतरकारों का काम है सवाल पूछना। तो मैं आपके हर सवाल का जवाब दूँगा। जितना सवाल आप पुछना चाहते हैं, पुछिएगा, बारी-बारी से पुछिएगा, सारे सवालों का जवाब दूँगा, बस एक सवाल का जवाब, जो मुझे लगता है कि आप सब के मन में होगा, कि आप Congress Party क्यों जोइन की हैं, उस सवाल का जवाब दे करके, मैं हमारे जो अध्यक्ष हैं, उनकी तरफ मुखातिब होँगा, माईक उनको समर्पित करूँगा, मैं Congress Party इसलिए जोइन कर रहा हूँ, कि मुझे यह महसूस होता है, कि इस देश में कुछ लोग, वो सिर्फ लोग नहीं हैं, वो एक सोच हैं, वो इस देश की सत्ता पे ना सिर्फ जुए हैं, इस देश की चिंतन परंपड़ा, संस्कृति, इसका मूल, इसका इतिहास, इसका बरतमान और इसका भविस्थ खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, वो जो सोच है, उस सोच के बारे में आप अपने आप समत जाएंगे, क्योंकि कहीं मैंने पढ़ा था, कि आप अ दुश्मन का चुनाव कीजिए, अपने विपक्ष का चुनाव कीजिए, दोस्त अपने आप बन जाएंगे, तो हमने ये चुनाव किया है, हम इस देश की सबसे पुरानी पार्टी, सबसे लोकतांत्रिक पार्टी, मैं जोड़ दे करके बोल रहा हूं लोकतांत्रिक पार्टी, मैं हम इसलिए सामिल होना चाहते हैं, कि हमको लगता है, और सिर्फ हमको नहीं लगता है, इस देश के लाखों करोडों नौजवानों को ये लगने लगा है, कि अगर कॉंग्रेस नहीं बचा, तो देश नहीं बचेगा, और ये बात मैं आपको असपस्ट कर देत हूँ, देश में परधान मंतरी अब भी हैं, देश में परधान मंतरी इससे पहले भी थे, देश में आगे भी परधान मंतरी होते रहेंगे, लेकिन आज जब हम लोग स्री राहुल गांधी जी के उपस्थिती में, फॉर्मली कॉंग्रेस पार्टी का फॉर्म भर रहे थे, तो साथी जिगनेश ने संबिधान की कौपी दी और हमने उनको भगत सिंग, गांधी और अमबेटकर की तस्वीर प्रस्तूत किया क्योंकि हमारा ये मानना है कि आज इस देश को भगत सिंग की बीरता की जरूरत है, भगत सिंग के साहस की जरूरत है, आज इस देश को अमबेटकर की समानता की जरूरत है, और आज इस देश को गांधी की एकता की जरूरत है गांधी जब कहते हैं रगुपति रागव राजा राम पतीत पावन सीता राम ईश्वर अल्ला तेरो नाम सबको सन्मति दे भगवान ये गांधी की एक्ता है जब अमबेटकर कहते हैं कि किसी भी समाज का मुल्यांकन वहां महलाओं की क्या हिती है इस बात से होगा तब वह समानता की वकालत कर रहे होते हैं मैं नहीं मानता हूँ कि डक्टर बाबा साब भीमरा अमबेटकर किसी एक समुदाय के नेता थे कॉंग्रेस पार्टी ने संभिधान सभा ने डक्टर बाबा साब भीमरा अमबेटकर को संबिधान बनाने की जिम्मेवारी दी और उस संबिधान के प्रियम्बन में यह लिखा है हम भारत के लोग भारत को एक प्रभुत संपन समाजबादी धर्म निट पेश लोकतांत्रिक गनराज्य बनाने के लिए इसमें सहमानता न्याय के मूल नहित है और जब भगत सिंग कहते हैं कि आप व्यक्ति को कुचल सकते हैं विचारों को नहीं आप बम और पिस्तौल से कभी इनकलाब नहीं ला सकते हैं उस साहस की जरूरत है हमको मुझे नहीं लगता है मेरे बहुत सारे राजनितिक दोस्तों को यह लगता है आज भी हर कोई अपना अपना सोरूम बचाने के चक्कर में है रे भाई मौल में आग लग गया है दुकान बचाओगे बस्ती में जब आग लग जाती है न बेडरूम की चिंता नहीं करनी चाहिए आज हम इस मुहाने पे खरे हैं कि इस देश के भीतर भारतिय होने की जो पहचान है जिसमें बुद्ध नहीं थे जिसमें कबीर नहीं थे जिसमें नानक नहीं थे जिसमें हर बार हर दौर में सत्ता से सवाल पूछने का साहस होता है उस भारतिय चिंतन परंपरा को बचाने की जरूरत है इसलिए हम Congress Party में सामिल हुए है कि Congress Party वो पार्टी है जो गांधी की विराशत को ले करके आगे चलेगा Congress Party वो पार्टी है जो सरोजनी नाइडू के विचारों को ले करके चलेगा Congress Party वो पार्टी है जो हम बेट कर नहरू,स्पाक उल्ла खान सहीद आजम भगत सिंग और मौला नाबुलकलाम के आजाद के रास्नों पे चलेगा हम जब भी समानता और बराबरी की बात करते हैं यह कुछ व्यक्तियों तक सीमित नहीं है यह भारतिय होने का इतिहास है और इस भारतिय होने के इतिहास को अपने आप में यदि कोई समेटे हुए है तो यह देश की सबसे पुरानी पार्टी है और जो लोग कह रहे हैं विपक्च कमजोर हो गया है यह सिर्फ विपक्च के लिए चिंता की बात नहीं है यह मैं नहीं कह रहा हूँ कोई सास्त्र, कोई किताब उठा करके देख लीजिए जब विपक्च कमजोर हो जाता है सत्ता ताना साही रुख अख्तियार कर लेती है इसलिए देश की सबसे बरी विपक्ची पार्टी मैं कोई गुनागनित नहीं कर रहा हूँ लेकिन मुझे यह बात सीधे तोर पे समझ में आ रही है कि देश के लोक सभा में 545 सीट है 200 लगभग सीट ऐसे है जहां भाजपा के सामने कॉंग्रेस के अलावे कोई विकल्प नहीं है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि मेरी जिम्मेवारी सिर्फ एक पार्टी के लिए है लेकिन जो पार्टी सबसे बरी पार्टी है सबसे बरी भी पक्षी पार्टी है उस पार्टी को अगर नहीं बचाया गया अगर बड़े जहाज को नहीं बचाया गया चोटी चोटी कस्तियां भी नहीं बचेगी इसलिए और मैं जब यहां बैठा हुआ हूँ मेरे इतिहास को मेरे बरतमान को लोग देख रहे हैं बहुत सारे सवाल हैं वो आएंगे उनका जबाब मैं दूँगा लेकिन यह जो इतिहासिक जिम्मेवारी है उस जिम्मेवारी से मैं अपना मुह नहीं मोर सकता हूँ मैं जहां पैदा हुआ जिस पार्टी में पला बढ़ा उसके परती मैं आभार विक्त करता हूँ उसने मुझे सिखाया पढ़ाया लगने का जज़बा दिया है लेकिन उस पार्टी के साथ साथ मैं उन लाखों करोरों लोगों को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ जो किसी पार्टी से जुड़े हुए नहीं थे अपने स्कूल के वाटसेप ग्रूप में जब हम लोगों के उपर अनावस्यक आरोप मढ़े जाते हैं तो अपने दोस्तों से लर रहे थे अपने घरों में डिनर टेबल पे लर रहे थे लोगों की दोस्तियां तूट गई हम लोगों के आंदोलन के समर्थन में और मैं मजात नहीं कर रहा हूँ लोगों के डिवोर्स तक हो गए ये जो देश में एक बैचारिक संघर्स छिड़ा है उस बैचारिक संघर्स को कॉंग्रेस पार्टी ही नित्रित दे सकती है ये हमारा भरोसा है और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि हमारे देश के जो लाखों करोरों नौजबान आपके माध्यम से सुन रहे हैं उनसे भी मैं आगरा कहता हूँ दिवाल पर बैच कर टुकुर टुकुर मूँ ताकने का वक्त नहीं है ये अर्जिंसी का टाइम है और इस अर्जिंसी के टाइम पे दिवाल पर बैच करके दाया जाएं की बाया जाएं ये मत सोचिए जब आप जंग में होते हैं तो आपके पास जो एविलेबल चीजे होती हैं आप उससे मुकाबला करने की कोशिस करते हैं कॉंग्रेस पार्टी एक बड़ी जहाज है अगर कॉंग्रेस पार्टी बचेगी तो हमारा मानना है इस देश के लाखों करोरों नौजवानों की अकानचाएं बचेगी गांधी की मिमानसा बचेगी भगत सिंग के सपनों का भारत बचेगा और डॉक्टर बाबा साब भिमरा अंबेदगर की समानता का भारत का निर्मान संभब हो पाएगा इसी आसा और उमीद के साथ मैं इस पार्टी से जुरा हूँ और मुझे पूरा भरोसा है कि कॉंग्रेस पार्टी जो अपने आपको एक लोगतांत्रिक पार्टी कहती है आजादी के साथ अपनी पूरी मुखरता के साथ सत्ता से सवाल पूछना और लोगों के हक के लिए लरना भिरना संघर्स करने में हमारे साथी रहेंगे हमारे सहयोगी रहेंगे और ये परिवार संघ परिवार नहीं वो क्या परिवार जो परिवार छोड़कर परिवार बनाना परे वो परिवार जो आपको परिवार छोड़ने के लिए नहीं कहता है कहता है कि अपने परिवार में रहे अरे महात्मा गांधी कस्तुर्वा गांधी को ले करके अंग्रेजों से लड़ गए बताईए इनको अपना घर छोड़ना पड़ा कोई जरूरी है क्या घर परिवार के साथ रहना है डौक्टर बाहसाब भीमराम बेदकर भी अपने परिवार के साथ रहते थे आप जितने बरे लोग हैं उनका इतियास उठा करें देख लीजिए सब लोग अपने परिवार के साथ रहते थे वो परिवार छोर करके बनने वाला परिवार नहीं नाय बराबरी और संघर्ष के लिए इस परिवार में मैं सामिल हुआ हूँ सभी सदस्यों के परती देश के अंदर फैले हुए लाखों करोरों कारेकरताओं को अपना आभार वेक्त करता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया मैं जिगनेश भाई से प्रात्ना करूंगा कि वो अपनी बात कहेंगे जिगनेश शी